जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही अलग टॉपिक के बारे में जिसका नाम है special economic zone. दोस्तों ये टॉपिक आपको ज़रूर कभी ना कभी अपने क्लास में या फिर कॉलेज में सुनने मिला होगा, लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं कि आखिर इस special economic zone का मतलब क्या है और इसकी क्या ज़रूरत है, तो ये वीडियो आपको ज़रूर दिखना चाहिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको इस टॉपिक की जो कि है special economic zone, इसकी पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो special economic zone होता है इसको हम हिंदी में जानते हैं विशेष आर्थिक क्षेत्र के नाम से। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो special economic zone है इसको डिक्लेयर किया जाता है भारत सरकार द्वारा और इसके लिए एक एक्ट भी यानी कि अधिनियम भी बनाया गया है जिसका नाम है special economic zone act 2005। 2005 में इसके लिए एक्ट बना दिया गया था और भारत सरकार हमारे देश के अंदर एक special economic zone की जो लिस्ट है उसके अंदर इसको डिक्लेयर करती है कि कौन कौन सा वो क्षेत्र होगा जो कि SEZ यानी कि special economic zone के अंदर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो special economic zone होता है इसमें होता क्या है कि अगर इस क्षेत्र में आकर कोई भी कंपनी या कोई भी इंडिविजुअल या कोई भी पर्सन आकर बिजनेस करता है तो वहाँ पर उसको कुछ विशेष छूट दी जाती है, कुछ विशेष उसको फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। दोस्तों यहाँ पर मान के चलिए कोई बिजनेस है जो कि special economic zone के अंदर आकर काम करता है, अपना बिजनेस करता है, तो वहाँ पर सबसे पहले उसको आने वाले कुछ वर्षों तक जो टैक्स है उसके अंदर उसको छूट दी जाएगी ताकि वो अपने बिजनेस को वहाँ पर अच्छे से सेटअप कर सके और उसको वहाँ पर जो खर्च है उसका वो कम से कम आए। इसके अलावा कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ होती हैं जैसे कि अगर कोई बिजनेस करेगा तो उसको ट्रांसपोर्टेशन अच्छा चाहिए, यानी कि वहाँ के जो रोड्स हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो वाटर सप्लाई है वो अच्छी होनी चाहिए। तो इन चीज़ों में वहाँ पर बहुत ही ध्यान दिया जाता है special economic zone के अंदर कि वहाँ की जो वाटर सप्लाई है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है, वहाँ के जो रोड्स हैं वो काफ़ी अच्छे हों। यहाँ तक कि जो उस एरिया के जो स्कूल्स होते हैं, जो कॉलेजेस होते हैं, जो हॉस्पिटल्स होते हैं, उनको भी वहाँ पर वर्ल्ड क्लास लेवल पर यानी कि बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पर बनाया जाता है ताकि वहाँ जो इन्वेस्टमेंट हो रही है, जो इन्वेस्टर वहाँ कर अपना बिजनेस कर रहा है उसको किसी भी तरह की वहाँ पर फिर प्रॉब्लम ना हो। अगर कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का बिजनेस भी वहाँ करता है तो इसके अंदर उसको टैक्स के अंदर छूट दी जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि इंपोर्ट ड्यूटी लगती है, एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती है, इस तरह के टैक्सेस में वहाँ पर इस बिजनेस को यहाँ पर छूट मिलती है। दोस्तों यहाँ पर ये जो SEZ यानी कि special economic zone है इसको बनाया इसलिए जाता है कि कोई ऐसा एरिया जहां पर विकास नहीं हो रहा है, जहां पर डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, तो ऐसे में सरकार कुछ छूट देकर, कुछ वहां पर सुविधाएं देकर इन्वेस्टर्स को, निवेशकों को अट्रैक्ट करती है कि उस एरिया में आप आइए, वहां पर अपना बिजनेस कीजिए। इससे होता क्या है कि जब कहीं पर कोई बिजनेस स्टार्ट होता है, जब कहीं पर कोई कंपनियां खड़ी हो जाती हैं, तो उस एरिया के जो लोग होते हैं वहाँ पर उनको क्या बोलते हैं, रोजगार मिलता है, यानी कि वहाँ पर उनको एम्प्लॉयमेंट मिलती है, जिससे कि उनकी जो आर्थिक स्थिति है वो कहीं ना कहीं मजबूत होती है। दोस्तों आज के समय में अगर हम बात करें तो आपने गौर किया होगा कि Noida, gurugram, इसके अलावा हमारा गुजरात की तरफ जाएं तो आपको surat, इसके अलावा आंध्र प्रदेश में Visakhapatnam, तो ऐसे शहरों की तरफ जब आप देखते हैं तो कुछ वर्षों के अंदर इन शहरों में इतना ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ है कि आप सोच सकते हैं 5 से 6 वर्षों के अंदर इन शहरों को वर्ल्ड क्लास लेवल तक लाया जा चुका है कि वहाँ पर आप जाकर देखिए उनके अच्छे रोड्स आपको मिलेंगे, अच्छी फैसिलिटीज़ वहाँ पर आपको मिलेंगी। तो ये स्पेशल जोन के अंदर आते हैं जो नाम मैंने आपको बताए। तो यहाँ पर दोस्तों मेन मकसद यही रहता है किसी भी special economic zone को बनाने का कि उस एरिया के अंदर, उस क्षेत्र के अंदर विकास किया जा सके, वहाँ के रहने वाले लोगों को रोजगार दिया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उस एरिया में हो, ताकि वहाँ के जो लोग हैं वो अपनी अच्छी अर्निंग कर पाएँ। तो दोस्तों ये है complete concept special economic zone यानी कि विशेष आर्थिक क्षेत्र। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इससे कुछ नई जानकारी मिली हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे जानकारी भरे वीडियोस को फ्यूचर में देखने के लिए।